अब हम क्या करने जा रहे हैं कि कैसे आप अपनी टूरिस्ट वीज़ा की फ़ाइल अप्लाई कर सकते हो, कैसे आप जो है स्टूडेंट वीज़ा के लिए आगे प्रोसीड कर सकते हो, कौन से कॉलेज में जा सकते हो, कौन सी कंट्री के लिए आप एलिजिबल हो, ये सारी चीज़ें जो हैं हम इस वेबसाइट में लोगों को बताएंगे।
जी। हम्म। जी जी।
हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, क्या आप भी इंडिया से बाहर निकल के विदेश जाना चाहते हैं, काम करने जाना चाहते हैं, पढ़ने जाना चाहते हैं, या फिर घूमने जाना चाहते हैं, या फिर बस आपका सपना है कि आपको विदेश जाना है और वहां जाकर के सेटल होना है? तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं ना तो किसी कंपनी के बारे में बताने वाला हूं, ना ही किसी इमिग्रेशन प्लान के बारे में बताने वाला हूं, ना ही किसी एजेंट के बारे में बताने वाला हूं। आज की इस वीडियो में बताने वाला हूं दोस्तों एक ऐसे educational Agent के बारे में जिनके जरिए जो है आप आराम से दोस्तों इंडिया से बाहर निकल सकते हैं, विदेश जा सकते हैं और अपना सपना पूरा कर सकते हैं। अब आप लोगों के मन में बहुत सारे सवाल उठ रहे होंगे कि रिक्रूटमेंट एजेंट सुना था, एजेंसी सुनी थी, वीजा एडवाइजर सुना था, ये नया क्या टर्म आ गया भैया कि educational Agent के बारे में बताने वाले हैं। तो भैया सबसे पहले बात कर लेते हैं कि एक बंदा एजेंट के पास क्यों जाता है। या तो उसके पास कमी होती है नॉलेज की, या तो समय कम होता है कि वो तो अपना मतलब टाइम प्रोसेस जो है मतलब जल्दी जल्दी करवाने के चक्कर में एजेंट के पास जाता है कि जल्दी मेरे को भेज दो, या फिर जिसके पास ज्यादा पैसा होता है वो लोग एजेंट के पास जाते हैं और एजेंट के जरिए जो है इंडिया से बाहर निकलते हैं। यही तीन चीज, चार चीजें होती है दोस्तों। पहली चीज जो सबसे बड़ी चीज है कि लोग जो जाते हैं एजेंट के पास वो सिर्फ इसीलिए जाते हैं क्योंकि पास उन, उनके पास नॉलेज नहीं होती है, उनको पता नहीं होता है कि भैया वीजा कैसे मिलेगा, वीजा है क्या, क्या क्या प्रोसेस आता है बीच में, फाइल्स कैसे लगानी होती है, सारी की सारी जानकारी उनको नहीं पता होती है, जिसके चक्कर में वो एजेंट के पास जाते हैं और एजेंट इसी चीज की, इसी मजबूरी का फायदा उठा करके दोस्तों उनको ठग लेते हैं। ठीक है, जिस काम में एक लाख रुपए लगने वाले होते हैं उस, उसी काम के वो दस लाख रुपए ले लेते हैं, पांच लाख रुपए ले लेते हैं। तो इतना पैसा जब एक बार एजेंट को दे करके आप विदेश पहुंच भी जाते हो तो आप कर्जे में डूबे रहते हो, बहुत ज्यादा कर्जे में डूबे रहते हो। लेकिन आज जिस educational Agent के बारे में बताने वाला हूं दोस्तों, इनके जरिए जो है दोस्तों आप खुद के एजेंट बन सकते हैं, खुद के एजेंट। जी हां दोस्तों, आपको किसी एजेंसी की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको किसी कंपनी की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप खुद के एजेंट बन सकते हो दोस्तों। आप खुद की फाइलें लगा सकते हैं, भले ही आप टूरिस्ट वीजा लेना चाहते हैं, study visa लेना चाहते हैं, work visa लेना चाहते हैं, आप सारा का सारा काम खुद से कर सकते हैं। बस आपको उतने ही पैसे देने होंगे जितनी कि वीजा की फीस है। वीजा की एक्चुअल फीस आपको भरनी होगी दोस्तों, और उसके अलावा आपको एक रुपए नहीं भरना, आपको किसी एजेंट को एक रुपए नहीं देना, आपको खुद से जॉब सर्च करनी है। जॉब के लिए जब आपको वर्क परमिट वगैरह मिल जाए तो आप खुद से खुद का work visa लगा सकते हैं, सारे डॉक्यूमेंटेशन प्रोसेस वगैरह सब कुछ खुद से कर सकते हैं इस educational Agent के जरिए। दोस्तों ये एजुकेशनल एजेंसी जो है ये आपको जानकारी देती है, ये आपको नॉलेज देती है। यहां पर जो है आपको सब्सक्रिप्शन लेना होता है, एक प्लान होता है दोस्तों, मात्र उन्नीस सौ पचास रुपए का एक प्लान है। उस प्लान के जरिए जो है आप सारी की सारी जानकारी ले सकते हैं कि एक वीजा प्रोसेसिंग में क्या-क्या होता है दोस्तों। आपको बायोमेट्रिक्स वगैरह के डेट कब लेना होता है, आपको अपॉइंटमेंट कैसे लेनी होती है, आपको एप्लीकेशन फॉर्म कैसे भरना होता है, सारी की सारी जानकारी ए टू जेड, ठीक है, सारी की सारी जानकारी आपको मिल सकती है। आपको किसी एजेंट को एक रुपए देने की जरूरत नहीं पड़ेगी। अभी मैं ज्यादा बोलूंगा, इससे अच्छा आप इ-, मतलब इस एजेंसी के डायरेक्टर यानी कि सुखमनी कौर जी के मुंह से सुनिए कि वो क्या चाहती हैं, उनका सोल पर्पस क्या है। तो, तो चलिए उनकी थोड़ी सी बाइट सुन लेते हैं जो कि अपनी एजेंसी के बारे में बता रही हैं।
तो ये हमारी वेबसाइट है, ये हम हिंदी, इंग्लिश और पंजाबी में बहुत ही सरल भाषा में बहुत ही सरल तरीके से इसको बना रहे हैं ताकि इसको सिर्फ पढ़े लिखे लोग नहीं बल्कि जो कम पढ़े लिखे लोग हैं वो भी बहुत आराम से देख सके, क्योंकि स्टूडेंट visa पे तो वही लोग जाएंगे जो कि पढ़े लिखे हैं, जो बच्चा पढ़ा लिखा है, लेकिन टूरिस्ट visa पे ज़रूरी नहीं है कि वही जाएगा जो पढ़ा लिखा है, ठीक है।
जी।
कम पढ़े लिखे लोग भी टूरिस्ट visa पे जाते हैं, घूमने के लिए जाते हैं, अपने बच्चों को मिलने के लिए जाते हैं बाहर। तो हमने इस वेबसाइट को बहुत ही सरल तरीके से बनाया है। प्लस इस वेबसाइट में क्या है, जैसे आपने टूरिस्ट visa अप्लाई करना है, मान लीजिए आपने बाहर घूमने जाना है, तो आप किसी Agent के पास जाओगे, पहले तो वो आपसे प्रोसेसिंग फ़ीस लेगा, फिर वो आपको बोलेगा कि आप मुझे अपने डॉक्यूमेंट्स दे दीजिए, मैं फ़ाइल आपको एक महीना लगेगा, मैं आपको अपलोड करके जो है रिजल्ट आएगा, visa आपका पक्का आना है, आपको पंद्रह लाख रुपए visa के बाद देना है। मैं आपको ये बताना चाहती हूँ, टूरिस्ट visa में अगर आपके पास सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, जितने भी रिक्वायरमेंट होती है, जो भी चेकलिस्ट जो भी टूरिस्ट visa की है, अगर वो सारे डॉक्यूमेंट्स हैं तो आपको एम्बेसी फीस के अलावा किसी भी तरह की पेमेंट देने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद अपने Agent बन सकते हो। हम आपको इस वेबसाइट में वो सारी चीज़ें बताएंगे, कैसे आपने फॉर्म फिल करना है, कैसे आपने एम्बेसी फ़ी पे करनी है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए, कैसे आपने जो है बायोमेट्रिक की डेट उठानी है, ये सारी चीज़ें ही आपको इस वेबसाइट में मिलेंगी।
देखा दोस्तों, इस एजेंसी का सोल पर्पस आपको बचाना है और आप तक सही इंफॉर्मेशन पहुंचाना है। अगर आप किसी Agent के चक्कर में नहीं फंसना चाहते हैं, किसी को दस हजार, बीस हजार, पचास हजार नहीं देना चाहते हैं, लाख रुपए नहीं देना चाहते हैं, तो क्यों ना दो हजार रुपए, मात्र उन्नीस सौ पचास रुपए का ये प्लान लेकर के खुद से ले सकते हैं। दोस्तों, आपको वेबसाइट पर जाना है, सब्सक्राइब सब्सक्रिप्शन लेना है और सब्सक्रिप्शन लेने के बाद दोस्तों आप सारी की सारी जानकारी ले सकते हैं जो कि आपको एक Agent देता है। साथ ही साथ आप अपना visa वेरीफाई करवा सकते हैं, आप खुद के Agent बन सकते हैं। आप अगर कोई IELTS की Coaching Centre खोलना चाहते हैं तो वो भी खोल सकते हैं दोस्तों, मात्र उन्नीस सौ पचास रुपए का सब्सक्रिप्शन लेकर के। क्या दिक्कत है, मेरे को ये समझ में नहीं आता। लोगों को आप दस दस बीस बीस हजार रुपए दे देते हो, तो भैया एक बार ये छोटी सी इन्वेस्टमेंट करके देखो, आपको जानकारी ही मिलेगी, आपको नॉलेज ही मिलेगी। और अगर आप एक्चुअली में बाहर जाना चाहते हो तो ये नॉलेज आपके लिए बर्बाद नहीं जाने वाली दोस्तों। आपको जो है सही इंफॉर्मेशन मिलेगी, सही तरीका मिलेगा कि आपको कैसे अपने visa के लिए अप्लाई करना है और कैसे जो है आपको प्रोसेस को फॉलो करना है। तो एक बार आप इनको कॉन्टैक्ट जरूर करिए दोस्तों। साथ ही अगर आप इस एजेंसी की वेबसाइट पर जाना चाहते हैं, इस educational एजेंसी की, फिर से मैं बोलूँ कि एक educational एजेंसी है दोस्तों, कोई immigration visa वगैरह नहीं देती है। आप इन्हें कॉन्टैक्ट मत कीजिएगा visa से रिलेटेड। आप जानकारी लेना चाहते हैं इस एजेंसी के बारे में तो उसके लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं दोस्तों। अभी मैं आपको जो है इनकी वेबसाइट पर लेकर चलता हूं और आपको मैं बताता हूं कि कौन कौन सी सर्विसेज ये प्रोवाइड कर रहे हैं और क्या क्या चीजें आप जो है कैसे लाभ उठा सकते हैं इनके इस सब्सक्रिप्शन प्लान का। तो चलिए चलते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं दोस्तों कि इस एजेंसी और इस वेबसाइट का नाम है Do Learn Visa। इस वेबसाइट की लिंक मैंने आपके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है ताकि आप भी इस visa वेबसाइट पे आकर के जो है जानकारी ले सकें। दोस्तों यहाँ पर साफ-साफ लिखा है कि अगर आप visa के बारे में, visa असिस्टेंस के बारे में सारी जानकारी लेना चाहते हैं तो आपको इस वेबसाइट से मिल जाएगी। यहाँ पर लिखा हुआ है कि how do you become an immigration agent, immigration agent कैसे बन सकते हैं, अपने visa के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, फिर चाहे वो टूरिस्ट visa हो, study visa हो, work visa हो या फिर पीआर वगैरह हो, ठीक है।
आप यहाँ की मेंबरशिप लेने के बाद ये सारी की सारी जानकारी ले सकते हैं और अपना Agent बन सकते हैं मात्र पंद्रह दिनों में। फिर आपको किसी भी Agent की ज़रूरत नहीं पड़ेगी दोस्तों, आपको किसी को पाँच, दस, पंद्रह लाख रुपए देने की ज़रूरत नहीं होगी। यहाँ पर आपको कुछ वीडियोस भी देखने के लिए मिल जाएंगे दोस्तों हिंदी और पंजाबी लैंग्वेज में। अगर आप पंजाबी में कंफर्टेबल है तो पंजाबी में देख सकते हैं और हिंदी में कंफर्टेबल है तो हिंदी में देख करके दोस्तों अ, मतलब जानकारी ले सकते हैं वीडियोस के थ्रू। यहाँ पर आपको सारी चीज़ें देखने के लिए मिल रही हैं, कुछ बेनिफिट्स आपको देखने के लिए मिल रहे हैं कि अगर इनका प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो आपको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलने वाले हैं दोस्तों। आपको visa असिस्टेंस मिलेगी, आप visa वेरीफाई करवा सकते हैं। अगर किसी Agent के थ्रू आप visa लेते भी हैं तो उस visa को वेरीफाई कर सकते हैं कि वो visa फेक है या फिर असली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं लिखा हुआ है कि भैया आप जो है उन्नीस सौ पचास रुपये का सालाना, मतलब सालाना नहीं, वन टाइम है, सॉरी वन टाइम सब्सक्रिप्शन है दोस्तों। आपको बस एक बार उन्नीस सौ पचास रुपये पे करने होते हैं और आप लाइफ टाइम मेंबर बन जाते हैं इनके कंटेंट्स वगैरह के। उसके बाद आप देख सकते हैं पीआर visa ले सकते हैं, study visa के मतलब की जानकारी ले सकते हैं कि कैसे आपको जो है प्रोसेस करना होता है, क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, विजिटर visa, work visa, मतलब हर टाइप की visa की जानकारी आपको मिलेगी, स्पाउस visa, फैमिली visa. उसके बाद यहाँ लिखा हुआ है देखिए as a leading provider of visa services, यहाँ पर uh, जानकारी मिलेगी आपको कि भैया ये कैसे कैसे काम करते हैं और किस टाइप का जो है मतलब सर्विसेज देते हैं। फिर से वही सारी चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी कि किस किस टाइप के आप visa के लिए मतलब अप्लाई कर सकते हैं इनकी असिस्टेंस के बाद। खुद से आपको करना है दोस्तों, ये किसी भी visa के लिए अप्लाई नहीं करके देंगे, याद रखिएगा। यहाँ पर सुखमनी कौर जो कि डायरेक्टर हैं Do Learn Visa की, उनके बारे में कुछ बातें लिखी गई हैं जो कि आप जान सकते हैं इनके बारे में। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनकी वीडियो, इनकी बाइट आपने पहले सुन ली है इसी वीडियो में, तो आपको जानकारी मिल गई है कि इनके visa मतलब इस वेबसाइट और इनकी एजेंसी का क्या मतलब पर्पस है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें और देखने के लिए मिलेंगी कि भैया आप क्या-क्या कर सकते हो अगर आप प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेते हो तो। मतलब बेसिकली जो है अगर आप प्रीमियम सब्सक्रिप्शन लेते हो दोस्तों तो आपको किसी Agent की ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है visa के लिए या फिर किसी जानकारी के लिए। लोग हमें भी कॉल करते हैं और हमसे भी जानकारी लेने के चक्कर में जो है पैसे देने के लिए तैयार हो जाते हैं कि सर मेरे को जानकारी दे दो, कंसल्टेंसी कर दो, कंसल्टेंट बन जाओ मेरे और मेरे से पैसा ले लो, ठीक है। आपको ये सारी चीज़ें जो है आपको किसी आ, मतलब दो हज़ार रुपये में सब कुछ मिल जाएगा। आपको किसी को दस लाख रुपए, पाँच लाख रुपए देने की जरूरत नहीं है। आप खुद से खुद के visa के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं दोस्तों।
देखा दोस्तों, अगर आप भी इस educational एजेंसी को कांटेक्ट करना चाहते हैं तो जल्दी से इन्हें कांटेक्ट कर सकते हैं। दोस्तों मैं फिर से एक बार बता दूं कि मैं किसी भी टाइप का कोई प्रमोशन या किसी भी टाइप का कोई एडवर्टीजमेंट नहीं कर रहा हूं, ऐड नहीं कर रहा हूं। मैं बस आप तक इन्फॉर्मेशन लेकर के आ रहा हूं। मेरे को जो चीज़ें लग रही है कि सही है, आपको फ़ायदा दे सकती है, वही चीज़ें लेकर के आ रहा हूँ दोस्तों। इसमें आपका कोई घाटा नहीं होने वाला है। अगर आप प्लान लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं उनकी वेबसाइट पर जाकर के। अगर नहीं लेना चाहते हैं दोस्तों तो ये आपकी मर्जी है टोटली, ठीक है। मेरे को लगा कि ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचानी चाहिए तो इसीलिए मैंने ये इन्फॉर्मेशन आप तक पहुँचा दी है दोस्तों। अब आपको क्या करना है क्या नहीं करना है टोटली डिपेंड्स ऑन you, ठीक है दोस्तों। I hope दोस्तों कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा दोस्तों। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।